हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को Photoshop में बॉर्डर डिज़ाइन कैसे बनाना है वो बताने जा रहा हूँ। अभी क्या पहले एक नया फाइल ले लेता हूँ। नया फाइल क्या है, सिक्स बाई फोर का एक फाइल ले लेता हूँ। लेने के बाद आपको क्या करना है, ब्रश को डिज़ाइन करना है। पहले ओन ब्रश कैसे बनाना है वो बता रहा हूँ। अभी पहले और एक, एक नया फाइल ले लेता हूँ। लेके अभी इसको क्या है, ऐसे एक रेक्टेंगल टूल ऐसे सिलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करके ऐसे लेता हूँ। रेक्टेंगल मार्की टूल से ऐसे ड्रैग किया। अभी बैकग्राउंड में क्या है, इधर ब्लैक कलर है। सो अभी इसको कंट्रोल बैक स्पेस देंगे तो वो कलर फिल हो जाता है। कंट्रोल डी बोलता हूँ। अभी इसको क्या है, एडिट में जाके आपको Define Brush बोलना है। Define Brush बोल के इसको ओके बोलता हूँ। इस फाइल को क्लोज कर दो आप। सो अभी जो पहले फाइल लिया था उसी फाइल में हूँ अभी। अभी इधर क्या है, एक कस्टम शेप में इधर क्या है, एक एलिप्स लेता हूँ। एलिप्स सर्कल लेके इसको क्या करो, ऐसे एक, एक सर्कल ले लेता हूँ। लेने के बाद क्या है, आप एफ सेवन लेयर में आ जाओ। लेयर अलग लेयर है अभी, इधर एक नया लेयर बना हुआ है। सो अभी इसमें पाथ में आता हूँ। पाथ में आके आपको क्या करना है, इधर अभी इसको सिलेक्शन करने के लिए कंट्रोल एंटर दे दो तो ऐसे सिलेक्शन आ गया। कंट्रोल पकड़ के एंटर देने से वो सिलेक्शन आ जाता है। आने के बाद इसको मैं अभी क्या करता हूँ, आपको वो लेयर को make work path as a for selection करके क्लिक करता हूँ। वर्क पाथ हो गया। वर्क पाथ होने के बाद अभी अलग लेयर बना रहता है, अलग पाथ बना रहता है, उस पाथ को निकाल देता हूँ। निकाल के अभी क्या है, ब्रश लेके अभी जो हमने किया क्रिएट किया था वो ब्रश क्या है, कभी भी लास्ट में रहता है। इसको सेलेक्ट करके आप क्या करो, इधर इस स्ट्रोक में क्लिक करो तो ऐसा आ गया। तो अभी क्या हो रहा है, प्लेन आ रहा है। इसको अभी हमको थोड़ा क्रिएटिव बनाने के लिए अभी क्या करता हूँ मैं, इसमें आप क्या करो, थोड़ा ब्रश को छोटा कर लो। ओपन ब्रैकेट बोलने से छोटा होता है, क्लोज ब्रैकेट बोलने से बड़ा होता है। स्क्वायर ब्रैकेट को प्रेस करना है। सो इसको थोड़ा मीडियम रख लेता हूँ। रख के अभी क्या करता हूँ, विंडोज़ में आके ब्रश में आ जाओ। ब्रश में आके आप क्या करो, अभी इधर स्कैटर एक्टिव रखता हूँ तो स्कैटर हुआ। सो अभी इसमें क्या है, आ, ब्रश को थोड़ा एंगल वगैरह देने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसको ब्रश कलर डायनामिक्स में आता हूँ। डायनामिक्स में कलर क्या है, अभी सिंगल कलर आ रहा था, वो मल्टीपल कलर लाने के लिए अभी मैं ह्यूज जिटर जो है इसको फुल कर लेता हूँ। और इधर ट्रांसफॉर्म करके है, इसमें क्या है, ऐसे ही आप इसको उसका ओपेसिटी भी ज़्यादा कम आप कर सकते हो। लाइट डार्क ऐसे इधर चेंजेस हो रहा है नीचे, वो प्रीव्यू में बता रहा है, आपको चाहिए तो वो ज़्यादा कम आप कर सकते हैं। हाँ ओके, ऐसे आप इसमें थोड़ा मीडियम रख देता हूँ। अभी इसको क्या है, ये थोड़ा थोड़ा ज़्यादा कम आप करके ऐसे चेक कर सकते हो। अभी इधर शेप, शेप में आता हूँ। शेप में क्या है, ऐसे स्कैटर है अभी, इसमें स्कैटर क्या है, इधर ज़्यादा कम आप कर सकते हैं ऐसे। ओके, और ज़्यादा कम ऐसे कर सकते हैं। और इसको रोटेशन भी आप दे सकते हो, एंगल एंगल कम ज़्यादा ऐसे कर सकते हैं। ऐसे लेंगे तो स्ट्रेट आ रहा है, थोड़ा मैं इसको जिगजैग कर लेता हूँ। करने के बाद क्या है, इसको क्या है, इस पैलेट को क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद इधर क्या है, ब्रश तो लिया हुआ है, इसको एक बार आप क्लिक कर दो तो इसके पीछे ऐसा आ जाता है। अभी इसमें कहीं पे डार्क भी है, कहीं पे लाइट में भी आ रहा है। इस तरह क्या है, आप बॉर्डर्स वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। अभी ये क्या हुआ है, लेयर अलग लेयर नहीं बना है। ओके, अलग लेयर आपको चाहिए तो फिर से इधर आके इधर क्लिक करो आप, सेकंड सेकंड वन में क्लिक करेंगे तो नया लेयर आता है, नहीं तो उसके लिए कंट्रोल जे बोलेंगे तो भी नया लेयर आ जाएगा। अभी पाथ में आके क्या करता हूँ, इधर फिर से एक बार इधर स्ट्रोक दे दो तो ये आ गया। अभी उसको उस जो अभी इसको क्या ऐसे मूवमेंट कर सकते हैं। अभी जो पीछे अभी भी सिलेक्शन है उसको कंट्रोल एंटर देके कंट्रोल डी बोल दो तो वो सिलेक्शन निकल जाएगा। अभी समझो आपको ये ऐसा फ्रेम हो गया, अभी आपको स्क्वायर में चाहिए तो आप क्या करो, लेयर में जाके अभी कंट्रोल ए बोलता हूँ, सिलेक्ट ऑल हुआ। होने के बाद अभी क्या है, और एक, एक नया लेयर ले लेता हूँ। नया लेयर है, नया लेयर सिलेक्ट हुआ है। पाथ में आता हूँ, पाथ में आके आपको क्या करना है, इधर आके पहले इसको आप make work path from selection कर लो। सिलेक्शन होने के बाद अभी क्या है, ब्रश तो ले, ब्रश लेना है। अभी इधर तो क्रिएटेड है वो, अलग अलग ऐसे ब्रश आप क्रिएट कर सकते हैं। हाँ, सो इसको क्या ऐसे स्ट्रोक दे देता हूँ। सो अभी ये क्या है, हो गया, बॉर्डर आ गया। समझो अभी इस लेयर को मैं निकाल देता हूँ अभी, यानी इधर वैसे ही हिडन कर रहा हूँ। अभी इधर आंख जैसा है लेयर में, इसको ऐसे आप निकाल देंगे तो ऐसा आ जाएगा। अभी लेयर भी अलग है तो ऐसे आप सरका भी सकते हैं। इस तरह क्या है, अलग अलग बॉर्डर डिजाइन आप बना सकते हैं। वैसे आप वैसे कस्टम शेप्स में बहुत सारे शेप्स हैं, इस शेप्स को भी क्या है आप ऐसे दे सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा इधर क्या है, कस्टम शेप्स में इधर बहुत सारे शेप्स हैं, ये सब लोड तो नहीं रहते। पहले आप इधर आके क्या करो, रीसेट शेप करेंगे तो वो पहले के शेप आएंगे। सब चाहिए तो आप क्या करो, इधर आके ऑल बोल दो, बहुत सारे शेप उसको ओके बोलो, बहुत सारे शेप्स आएंगे। इस पर भी आप ऐसे बॉर्डर्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो। ये सब करके आप देख लेना। अगर आपको कुछ इसमें डाउट्स वगैरह है तो आप क्या है इधर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।